आजकल हर कोई कम्प्युटर पे जॉब करना चाहता है, पर कम्प्युटर पे जॉब करने के लिए सबसे पहले ज़रूरी होता है typing speed, और फिर सब लोग typing speed बढ़ाने के लिए प्रैक्टिस शुरू करते हैं। लेकिन कुछ लोग गलत ढंग से प्रैक्टिस करते हैं, उसी की वजह से उनका typing speed कभी नहीं बढ़ता है। फिर वो सोचते रहते हैं यार typing speed कैसे बढ़ाए। तो इसीलिए आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ typing speed बढ़ाने के लिए सात टिप्स, जिससे आपका typing speed गारंटेड बढ़ेगा। और इस वीडियो को देखने के बाद आपका रिएक्शन कुछ इस तरह से रहेगा। So are you ready for this? तो चलिए शुरू करते हैं। मैं सतीश, learn more चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। Let's begin. Video में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह दोस्तों मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि आप नए मेहमान हो हमारे चैनल पे तो चाय पी के जाइएगा। <laughs> नहीं, I am just joking भाई, चाय नहीं पीना है, यहाँ पे सब्सक्राइब करना है, नीचे जो बटन है और बेल आइकॉन पे क्लिक करना है। ये क्यों? क्योंकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अगर आप चाहते हैं ऐसा कुछ सीखना जैसे अभी चल रहा है तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पे क्लिक कीजिए। चलिए बढ़ते हैं आज के टॉपिक की ओर।
तो दोस्तों टिप्स नंबर वन में यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि typing speed बढ़ाने के लिए सबसे पहले आपको कीबोर्ड की पूरी जानकारी होनी चाहिए। अगर आप कीबोर्ड पे ध्यान से देखेंगे तो F and J ये दोनों अल्फ़ाबेट के ऊपर एक उभरी हुई लाइन नज़र आ रही है, जो कि कीबोर्ड के मिडल रो या होम रो पे होती है। यानी जब कभी भी आप typing कर रहे हो तो आपकी उंगलियां इन दोनों की के ऊपर होकर बाकी कीज़ के ऊपर रेस्ट करेगी, यानी ये मिडल रो और होम रो जिसे हम कहते हैं उसके ऊपर रेस्ट करेगी। और आपको बार-बार ये देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि आप कीबोर्ड पे कौन से लोकेशन पे, कौन से पोजीशन पे आपने आपकी फिंगर्स रखी हुई है। और होम रो पे फिंगर आपको इस तरह से रखनी होगी जैसे मैंने यहाँ पे आपको दिखाया है। लेफ्ट हैंड से अगर आप शुरुआत करेंगे तो लिटिल फिंगर ए पे रहेगी, उसके बाद रिंग फिंगर एस पे, मिडल फिंगर डी पे और फर्स्ट फिंगर एफ पे रहेगी। और थंब से आपको स्पेस बटन प्रेस करना होगा। और ठीक उसी तरह से राइट हैंड की फिंगर्स आपकी जे के एल और सेमी कॉलन पे रखनी होगी। इसके बाद बीच में जो दो कीज़ है जी और एच, वो भी आपको आपके फर्स्ट फिंगर से प्रेस करनी होगी। इस तरह से शुरुआती कुछ दिनों में आपको मिडल रो की प्रैक्टिस करनी होगी। इसकी प्रैक्टिस के लिए ऑनलाइन बहुत सारे वेबसाइट्स हैं जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। उस वेबसाइट को विजिट करके आप मिडल रो की प्रैक्टिस कर सकते हैं। टिप्स नंबर टू, अब हमने मिडल रो तो देखा, इसके बाद आपको टॉप रो और बॉटम रो की प्रैक्टिस करनी होगी। उसके लिए आपको इसी तरह से फिंगर सेट करनी होगी। यहाँ पे इमेज में आप देख सकते हैं कि कौन से कीज के लिए कौन सी फिंगर आपको यूज़ करनी है। यहाँ पे मैंने आपको कलर में दिखाया है। शुरुआती दिनों में आप इसकी प्रैक्टिस करते समय आपको थोड़ा सा अनकंफर्टेबल फील होगा, लेकिन जैसे जैसे आप इसकी डेली प्रैक्टिस करेंगे डेफिनेटली आपको बहुत कंफर्टेबल फील होगा और आप खुद में इंप्रूवमेंट देखोगे कि आपका typing speed कैसे बढ़ रहा है। अब टिप्स नंबर थ्री की तरफ बढ़ते हैं। typing करते समय आपको कीबोर्ड पे बार-बार नहीं देखना है।
फिंगर सेट करने के बाद आप उसे स्लो में टाइप करेंगे तो भी चलेगा, पर आपको कीबोर्ड पे नहीं देखना है। जो भी कीज आप टाइप करने वाले उसे आपको आपके मन में बोलना है। अब आप बोलोगे इससे क्या होगा? इससे आपके सबकॉन्शियस माइंड को ये याद रहेगा कि कौन सी फिंगर कौन से की के लिए है, क्योंकि typing खाली हाथों का काम नहीं है दोस्तों।
दिखता तो हाथों का काम है, लेकिन दिमाग इसमें आपके हाथों को इंस्ट्रक्शन भेजता है। दिमाग यानी ब्रेन अगर इंस्ट्रक्शन भेजेगा तभी तो हाथ काम कर पाएंगे ना दोस्तों, सही है कि नहीं?
अब बढ़ते टिप्स नंबर फोर की तरफ। typing के लिए कैसे बैठना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों, क्योंकि typing speed बढ़ाने के लिए आपको कई घंटों की प्रैक्टिस लगती है। आपको आगे झुककर बैठ के टाइप करने की कोशिश कभी नहीं करनी चाहिए। स्क्रीन और आपके बीच में लगभग 45 सेंटीमीटर का अंतर रखने की कोशिश करें और अपने हथेली को 90 डिग्री में रखें, ज़्यादा नीचे या ऊपर ना रखें। स्क्रीन का ब्राइटनेस आपके हिसाब से एडजस्ट कर ले, ज़्यादा या कम ब्राइटनेस आपकी आंखों को तकलीफ दे सकता है, राइट। अब टिप्स नंबर फाइव की तरफ बढ़ते हैं। टॉप रो और होम रो और बॉटम रो, इनकी प्रैक्टिस हो जाने के बाद आपको इस सेंटेंस की प्रैक्टिस करनी चाहिए। सेंटेंस क्या है? The quick brown fox jumps over the lazy dog. अब ये कोई स्टोरी नहीं बता रहा हूं मैं दोस्तों, ये सेंटेंस की एक खास बात है, इसमें ए टू जेड सारे अल्फ़ाबेट कवर होते हैं। आप देख लेना खुद चेक करके, ए टू जेड सारे अल्फ़ाबेट आते हैं और इसकी वजह से आपके ए टू जेड अल्फ़ाबेट की प्रैक्टिस रिपीट रिपीट हो जाएगी अगर आप इस सेंटेंस को टाइप करते हो, क्योंकि कोई ऑर्डिनरी पैराग्राफ आप लेते हो तो उसमें शायद ये सारे अल्फ़ाबेट की प्रैक्टिस आपकी रिपीट रिपीट हो सकती है। लेकिन the quick brown fox jumps over the lazy dog, practice शुरू कीजिएगा। टिप्स नंबर सिक्स, आपको पता ही है हर एक सेंटेंस का पहला अल्फ़ाबेट कैपिटल रहता है, तो इस कैपिटल अल्फ़ाबेट को टाइप करने के लिए आपको शिफ्ट बटन की प्रैक्टिस करनी होगी। अब शिफ्ट बटन की प्रैक्टिस करते समय आपको ध्यान रहे कि कीबोर्ड के दोनों तरफ शिफ्ट होता है, तो आप जब लेफ्ट साइड के कोई भी अल्फ़ाबेट को कैपिटल में टाइप करना चाहते हो तो राइट साइड का शिफ्ट यूज़ करना है, और राइट साइड के कोई भी अल्फ़ाबेट को टाइप करना चाहते हो तो लेफ्ट साइड का शिफ्ट यूज़ करना है। ये छोटी सी बात मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा। और टिप्स नंबर सेवन जो कि है हमारे आखिरी टिप्स, अब ज़्यादा जोर से या फ्रस्ट्रेट होकर टाइप करने से कोई मतलब नहीं, उससे typing speed तो बढ़ने वाला है ही नहीं, उल्टी आपकी एक्यूरेसी कम होगी। इसलिए कीबोर्ड से उंगलियां हल्के से चलाएं और आपके नाखून बड़े रहेंगे तो उसे कटवा दे, क्योंकि नाखूनों से टाइप करने की कोशिश ना करें, उससे आपका स्पीड नहीं बढ़ने वाला है। और मेरा रिकमेंडेशन आपको ये रहेगा कि typing करते समय आप किसी से बात ना करें, यानी कि typing जब आप सीख रहे हो तो आपको जो कीज़ आपको टाइप करने हैं उसे आपके मन में बोलना है, आपको किसी से बात नहीं करनी है। हाँ, एक बार आप एक्सपर्ट हो गए तो आप बात करते करते भी typing कर लोगे दोस्तों, जी हाँ ज़रूर कर लोगे। लेकिन आप जब सीख रहे हो तो आगे आने वाले जो वर्ड्स है उसे आपके मन में स्कैन कर लो, पढ़ लो और उसके बाद आपके ऑटोमेटिकली typing speed बढ़ने वाला है। तो ये बातें आपको ध्यान में रखनी है।
अब ये सात टिप्स के अलावा कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स भी मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा typing से रिलेटेड और वर्ड से रिलेटेड। सबसे पहले स्क्रीन के ऊपर आपको एक वर्ड दिखाई दे रहा है, टाइपराइटर। इस वर्ड की खासियत यह है कि इसमें टॉप रो के अल्फ़ाबेट यूज़ किए गए। टॉप रो के अलावा मिडल और बॉटम रो को बिल्कुल यूज़ नहीं किया है। आप ज़रा चेक करके देखिएगा। और क्या आपको पता है कि आप typing करते हो तो आपका लेफ्ट हैंड 56% typing करता है। मतलब ये कि दोनों हाथ में से लेफ्ट हैंड 56% और राइट हैंड 44% typing करता है। मैं नहीं कह रहा हूँ, ऐसा रिसर्च ने प्रूव किया है। सो, कैसे लगी दोस्तों आपको ये typing की टिप्स? उम्मीद है आपको पसंद आई होगी और आपने लाइक बटन पे भी क्लिक किया होगा। अब एक काम करना है, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना है। शेयर कीजिए अपने WhatsApp, Insta and Facebook account पे, ज़रूर आप मेरे लिए इतना करोगे। चलिए कमेंट कीजिए, कमेंट करके मुझे बताइए कि कैसे था आज का ये वीडियो। मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए चैनल के ऊपर और भी computer tips and tricks के वीडियोस है और मेरी वेबसाइट भी है learn more India dot in, Google पे सर्च करके उसके ऊपर भी computer tips and tips पढ़िएगा। मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर। हमेशा की तरह यही कहूँगा, सीखते रहो, सिखाते रहो और मेरे वीडियोज़ देखते रहो। Bye bye.